आज हम बात कर रहे हैं कि respiration में कौन-कौन से step रिनों होते हैं, क्या mechanism होती है इसकी, तो सबसे पहले बात करते हैं respiration में breathing की, जिसमें दो step पे inspiration और expiration inspiration का मतलब हुआ जो atmospheric air है उसको अंदर लेना thoracic cavity के लंग्स के अंदर fill करना और expiration का मतलब हुआ कि जो lungs के अंदर air है उसको वापस atmosphere में expel out करना, तो सबसे पहले हो गया breathing, breathing का मतलब हुआ कि in flow of and out flow of air between atmosphere and the alveoli of the lungs और ये जो process है ये होता है जो gases का जो partial pressure है उसमें difference की वज़े से, second step होता है कि ये जो oxygen in air के साथ में oxygen और CO2 अंदर गई है सबी तरह की gases होती है, air के अंदर वो सब enter करती है लेकि जो एक्सेंज होता है वो oxygen और CO2 का ही होता है especially, तो alveoli membrane पर यहां पर oxygen को अंदर ले लिया जाता है और CO2 को release कर दिया जाता है इसका reason भी होता है इनके partial pressure में change या difference होने की विज़र से अब यह जो alveoli membrane से एक्सेंज हुआ है यह RBC यह ब्लड के थुरूग होता हुआ इसको transport करेंगे tissue की तरफ, transport of gases by the blood और tissue में फिर एक और एक्सेंज होगा tissue में जो CO2 बन दिये उसको blood को दिए जाएगा और blood से जो oxygen है इसको वापस tissue को दिए जाएगा तो third step होगा the diffusion of oxygen and CO2 between blood and the tissue और अब यहां पर जो oxygen आई है tissue में इसका utilization होगा ETS में और ATP का production होगा overall यह aerobic desperation इस तरह से complete होता है तो अब हम डिसक्स करेंगे इसकी mechanism की सबसे बात करते है inspiration की देखिए inspiration के लिए इस्टर्नम रिब्स इनके बीच में लगी कुछ muscles लो तरह की muscles है एक नाम है external intercostal muscles and internal intercostal muscles और डाइफ्राम इनका रूल होता है जब हम बात करेंगे inspiration की तो inspiration के case में चो external intercostal muscles हैं इनके अंदर होगा contraction और तो डाइफ्राम है इसकी होती है फ्राइट्रेंटिक मुसल्स इसके अंदर भी contraction होगा इसकी वज़े से डाइफ्राम की शेव चेंज हो जाएगी यह इस तरह से डूम की वज़े फ्लैट हो जाएगा और जब external intercostal muscles में contraction होगा तो यह ribs को बाहर की तरब खीचेगा overall thoracic cavity का size बढ़ जाएगा thoracic cavity का size बढ़ने से जो atmospheric pressure है जो कि बाहर ज़्यादा होता है कैसे इसका और lungs के अंदर कम है तो बाहर की कैसे इस lungs के अंदर enter करेगी दो और muscles हैं जिनका नाम लेते हैं internal intercostal muscles and abdominal muscles इनका भी यूज होता है लेकिन ये जब forcefully करते है respiration जब से exercise की समय है तो उस समय होता है नॉर्मली इनका यूज नहीं होता है तो सबसे पहले कहते हैं inspiration की की बात करते हैं देखिए inspiration के case में external intercostal muscles में contraction होगा जिसकी वज़े से यह sternum है और यह ribs है और यह जो आँको दिख रहा है यह है diaphragm तो जब external intercostal muscles जो इनके 20% है इनमें जब contraction होगा तो यह ribs के spinger को बाहर की तरख कीचेगी इस तरह से और यह जो diaphragm है यह नीचे की तरख जाएगा कि इस वज़े से इस तोरिस्टी का साइज बढ़ जाता है जैसे बकेट का जो हैं इसको हम अगर उपर उठाएं सेम ऐसी ही कंडिशन यहां होती है कि यह जो ribs है यह स्टम से जुड़ी होती है और यह जब external intercostal muscles में जब contraction होता है तो यह कुछ बाहर की तरफ निकलती है और इस तरह से थोरस्टी का साइज बढ़ जाता है जैसे ही थोरस्टी का साइज बढ़ता है बाहर की जो air है atmosphere air वो lungs में एंटर कर जाती है इस diagram में आप दे सकते हैं कि जो diaphragm है उसकी shape में change होता है यह rest condition है जब inspiration होगा तो यह नीचे की दरफ आएगा diaphragm इन दोनों को मसल्स में होता है contraction इसकी वज़े से inspiration होता है अगर हम बात करें expiration की तो यह एक passive process है क्योंकि जिन मसल्स में contraction होगा अब उनमें होगा relaxation यानि कि external intercostal मसल्स में relaxation होगा और diaphragm की मसल्स में भी relaxation होगा diaphragm की जो frenetic muscles है उनमें जब contraction relaxation होगा तो वह वापस डोब शेप यानि कौन के हो जाएगी और external intercostal muscles में जब relaxation होगा तो वापस वह उसको ribs को अंदर की तरफ ले आएगी और इस वज़े से thoracic cavity size कम होगा और thoracic cavity यानि कि लंग्स में जो एर फिलो वह रो रखी होती है उसको बाहर expel out कर दिया जाता है यानि कि जो expiration है यह एक passive process है कभी-कभी कुछ situation के अंदर forcefully भी air calm expel out करते हैं उस समय abdominal and internal intercostal muscles यह भी role play करती है expiration के case में लेकिन generally जो normal respiration होता है उसमें सिर्फ external intercostal muscles और diaphragm की genetic muscles का ही rule होता है तो यह एर ट्रेक दिखार गए कि external layer से air enter करती है वहां से जाती है nasal cavity में nasal cavity से internal layers फिर pharynx pharynx से grotis से होते हुए larynx में एंटर करती है फिर trachea trachea से bronchi, bronchiol, bronchiol से alveolar duct और last में alveolar इस तरह से fresh air का movement होता है अगर बात करें expiration की तो expiration हमने कर लिया कि diaphragm की muscles में relaxation होगा और वह हो जाएगा convex और internal intercostal muscles जो है इनमें भी relaxation होगा जिसकी वज़े से वह ribs को नीचे की तरफ लियाएगी और थोड़ सी cavity का size decrease हो जाएगा और air को pull out कर देंगे और जब expiration होता है तो उसमें जो air का flow है वह है अल्विले से जाएगा अल्विले डक्त के अंदर अल्विले डक्त से जाएगा ब्रॉंकियोस दें ब्रॉंकाई दें ट्रेकिया लैरिंग्स पैरिंग्स ग्लॉटिस पैरिंग्स इंटर्नल नियर्स निजल केविटी एक्टर नियर्स आउफसाइड दा मेंब्रेन अब बात करते हैं यंत्र की स्पाइरो मीटर यह जो वॉल्यूम अब दा एर है जो की ब्रीधिंग के मुमेंट के समय होता है उसका पता लगाने के लिए एक यंतर का यूच्छी आता है इस्टूमेंट का स्पाइरो मेटर कुश्य ना सकता है इसके उपर हमने चूप हमने चूपी पड़ा वह तो था फिजिकल मेकनिजम अब देखते हैं कि यहां कैसे इस सर्फेस पर एक्सेंज होता है तो यह जो एक्सेंज ऑफ गैसे तो रोता है उनके पार्सियल प्रेशर में डिफरेंसी विजय से एक्टमस्फेर जो प्रेशर प्रेशर 40 mmHg और हमें पता है कि गैसे हैं वो अपने हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ हूं करते हैं चुकि ऑक्षिजन का पैसर बाहर 159 और अंदर है 105 तो यह बाहर से अंदर की तरफ आएगा ऑक्षिजन और स्यू टू बाहर अंदर है 40 mmHg स्यू टू अंदर की तरफ है 40 mmHg और बाहर की तरफ है only 0.3 mmHg तो यह आसानी से बाहर की तरफ चली जाती है अपने हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ तो इस तरह से अल्यूलाइक मेंब्रीन पर गैसेज का एक्षिन रता है उसके बाद वहां से यह ब्लड केपली और प हाट से इसको पूरी बॉड़ी में अलग अलग डिफरेंट टिशू तक पहुंचा दिया जाता है टिशू लेवल पर बबात करते हैं कि बहां पर कैसे यह एक्षेंज होता है तो टिशू लेवल पर दीखिए कि हाट में जब ऑक्षिन पहुंचती है उस समय उसका प्रेशर होता है हंड्रेड एमेम एचेजी अक्षिजन का और स्यू टू जो है उसका प्रेशर होता है फौर्टी एमेम एचेजी लेकिन जो एक्टिवली रेस्परेटिंग टिशू जै यहां पर जो ऑक्षिजन का प्रेशर है वो है फौर्टी एमेम एचेजी तो ऑकषिजन यहां पर है 100 और यहां पर है 40 यानि कि यह अपने high pressure से low pressure की तरब जाएगी यानि कि oxygen move करेगी cells की तरब और cells में चुकि 45 mmHg है एक पास प्रेशन और CO2 और blood में है 40 तो यहां पर 5 का difference है यानि कि CO2 जो है वो enter करेगी blood के अंदर इस तरह से tissue और blood capillaries यानि blood की बीच में gases exchange होता है इसे हम कहते है internal respiration the gas exchange between the systematic systemic capillaries and tissue cells इस डियाग्राम में यह शोग किया गया कि कैसे alveoli की air में CO2 और oxygen जो होती है वो blood capillaries के अंदर जो है जो परजेंड होती RDC और blood plasma उसमें आपस में exchange होता है तो जो alveoli के अंदर air है यह जब enter करती है में बता है इसका प्राश्य प्राश्य में 159 के करीब तो यह अंदर एंटर करती है तो 98.5 परशेंट जो oxygen है वो oxymoglobin बनाती है एच बी की साथ द्रीक्षिन करके HPO2 बनाती है और यहां है चाइना को रिलीज कर दिया जा रहा है और सिर्फ 1.5 परशेंट आपसेंट है वो रिजॉल ऑक्षियन गैस की फॉर्म में ट्रांस्पूर्ट की जाती है अगर हम बात करें टिशू लेवल की तो यहां जो सिउटू बनती है तीशू लेवल पर उसमें से 7% पार्ट तो है क्वार्बन ड्रांस्पूर्ट का वो डिजॉल गैस की रूप में टांस्पूर्ट की जाता है और 23% पार्ट जो सिउटू का है वो हिमोगलोबीन से रिक्षिन कर लेता है और एच्वी सिउटू का फॉर्मेशन करता है एच्वी सिउटू का नाम है कार्ब अमीनो हिमोगलोबीन और 70% CO2 जो है वो वाटर के साथ रिक्षिन करके इन्दफजेंस और कार्बोनिक एन हाइडरेज एंजाइन S2CO3 का फॉर्मेशन करती है और ही S2CO3 कार्बोनेट आयन और H प्लस आयन में चेंज होता है यानि बाई कार्बोनेट आयन है इनकी फॉर्म के अंदर ही CO2 का ट्रांस्पोर्ट किया जाता है यह रिक्षिन आपने पढ़ी होगी क्लॉराइड सिफ्ट रिक्षिन जब S2CO3 और H प्लस आयन बनते हैं तो S2CO3 बाहाँ चला जाता है और उसके अगेंस CEL माइनस अंदर आता है इसे कहते हैं क्लॉराइड सिफ्ट रिक्षिन और यह एच प्लस आयन है यह एच बी ओटू से रिक्षिन करेगा जब भी एच आयन की नंबर ज़ादा होगे तो वह ऑक्षिजन के लिए उसकी अफिनिटी कम हो जाती है अगर हम बात करें तिशू लेवल पर तो टिशू में जाते ही क्या पर हीमोगलोबीन वेशन के लिए और ऑप्लस प्लस सान की मातर जादा होने से हिमोग्लोबिन के एफिनिटी ऑफिजन के लिए कम हो जाती है और ये ऑफिजन को यहां रिलीज कर जाता है यानि कि ऑफिजन को छोड़ दिया जाता है टिशू की तरफ इस तरह से टिशू लिवल पर ये एक्सेंज ओफ गैसेज होता है इसका एफोजिट होता है एल ़ुलाई में एल वुलाई के अंदर ऑक्सिद्ट जो है वो हीमोग्लोविन से रियक्शन करती है और यहां पर HR लगा होता है बढ़े और यहां काम आज़ाते हैं कार्बरिक एनभिरत के की स्वार्मेशन के लिए सौरी एस्टू स्यूट्री बनाने के लिए क्योंकि यहां पर अब एस्टू स्यूट्री बनाके इसको वापस बाहर बेजना है तो जो कार्बोनेट आयन है वो अंदर एंटर करेंगे आर्बिसी में हम बात कर रहे हैं ब्लड कप्रिलिज एड़ लेवल ऑफ अल्विलाई तो यहां पर जो स्यूट्री माइनस जो बने थे ब्लड प्लाजमा में थे वो आएंगे अंदर आर्बिसी में और एक्षाइं से रियक्शन करके बनाएंगे एस्टू स्यूट्री और यह कार्बोनिक एन हाइड़ेज की प्रेंस में टूटेगा एस्टू और स्यूटू में जो यह रेस्पोंसिबल होता है एस्टू स्यूट्री का ब्रेक होना एस्टू स्यूट्री माइनस और एस्ट प्लस के अंदर